पंजाब नेशनल बैंक की कालाजी गोराजी ब्रांच के लॉकर में रखे 2.15 लाख रुपए के नोटों को कीड़ा खा गया। जरूरत पर ग्राहक अपनी ये रकम लेने पहुंचा तो उसके होश उड़ गए। हिरणमंगरी निवासी महेश सिंघवी ने बताया कि इस बैंक में उन्होंने सुनीता मेहता के नाम से लॉकर में 2.15 लाख रुपए के नोट रखे थे। पिछले साल मई में लॉकर खुलवाया था, तब तक कैश सुरक्षित था। जरूरत पड़ने पर मंगलवार को लॉकर खुलवाया तो नोटों की गड्डी पाउडर की तरह बुरबुरी हो रही थी। उन्होंने आरोप लगाया है कि बैंक प्रबंधक ने पेस्ट कंट्रोल नहीं करवाया है, इसलिए नकदी का नुकसान हुआ। दूसरे लॉकर में अन्य ग्राहकों के साजो सामान को नुकसान की आशंका है। इसकी शिकायत बैंक प्र... इसकी शिकायत बैंक प्रबंधन से भी की। दूसरी ओर बैंक के सीनियर मैनेजर प्रवीण कुमार यादव का कहना है कि ग्राहक के नुकसान की जानकारी उच्च अधिकारियों को दे दी है। ग्राहक को शुक्रवार को वापस बुलाया है ताकि समस्या का समाधान किया जा सके। सूत्रों से यह पता चला है कि इस बैंक शाखा में सीलन की परेशानी है, इसी से कीड़ा या दीमक नोटों को खा गए हैं।